केंद सरकार के तीन कुशी कानूनों के खिलाफ दिल्ली बॉर्डर पर हो रहे किसानों के प्रदर्शन के चलते आज नेशनल हाइवे 24 बंद कर दिया गया दरसल गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों की संख्या लगातार बढ़ रही है दिल्ली ट्राफिक पुलिस ने नशनल हाइवे 24 बंद होने की जानकारी दी है बता दें कि भारतिय किसान यूनियन के नेता राकेश चिकैत के आवाहन के बाद उत्तर प्रदेश के जिले बिजनौर, मेरड, बागपद, मुझफपर नगर, मुरादाबाद और बुलन शहर से और ज्यादा संख्या में किसान दिल्ली बॉर्डर पर आंदोलन में शामिल ह होने के लिए पहुच रहे हैं, हाला कि यूपी पुलिस ने किसान प्रदर्शन कारियों से हाइवे खाली करने का अल्टीमेटम दिया था, लेकिन किसानों की भीड़ बॉर बढ़ गई है, बड़ी संख्या में सुरक्षा बल भी यहां तैनात कर दिये गए हैं, बता दें कि नेशनल हाइवे 24 डिल्ली को उत्तरप्रदेश के प्रमुक शहर गाजियाबाद, भापुल, मुरादाबाद, बरेली, शाज़जापुर, सीतापुर और लखनवादी से जोडता है, नेशनल हाइवे 24 के बंध होने से यूपी के इन शहरों से डिल्ली आने जाने वाले पोट नमामी भारत